Very very good evening to all of you. तो इस सेशन में हम बात करेंगे डीआई की एक बहुत ही अच्छी टेक्निक की, जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हो सकती है Calculative Questions में। तो जरा सवाल हम देखते हैं। देखो, सवाल में हमको एक पाई चार्ट दिया गया है जिसमें टोटल स्टूडेंट्स का डिस्ट्रीब्यूशन हमको दिया गया है, uh, इन डिफरेंट कॉलेजेस, है ना। So let's suppose this is college A, this is college B, this is college C and this is college D, है ना। तो कॉलेज ए बी सी डी में हमको डिस्ट्रीब्यूशन दिया गया है स्टूडेंट्स का और एंगल के फॉर्म में ये डेटा हमको दिया गया है। अच्छा, और इस टेबल में हमको दिया गया है हर एक कॉलेज में कितने परसेंट बॉयज हैं, है ना। सो, क्वेश्चन हमसे पूछा गया find the average of differences between boys and girls in all colleges put together, right. तो अगर आप इसको नॉर्मल तरीके से सॉल्व करेंगे तो ये काफी ज्यादा कैलकुलेटिव होने वाला है, बिकॉज आपको चौवन सौ में से सबसे पहले इन डिग्रीज की वैल्यू कैलकुलेट करनी पड़ेगी और करनी आनी चाहिए सबसे पहले। तो अगर आती है तो उसके बाद कैलकुलेट करनी पड़ेगी जिसमें टाइम लगेगा। फिर आप टोटल स्टूडेंट्स निकालेंगे, फिर हर एक कॉलेज में बॉयज गर्ल्स बॉयज गर्ल्स निकालेंगे, है ना। So it will take a lot of time, है ना। तो कैसे हम इसमें समय बचाएं, जरा ध्यान से देखिए। देखो, ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है अल्टीमेटली है तो एक ये डिस्ट्रीब्यूशन, और डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब क्या होता है, रेशियो, है ना। डिस्ट्रीब्यूट मतलब कैसे हमने चीजों को डिवाइड किया है। So it's ultimately a ratio, तो इसका रेशियो मैटर करता है। तो जल्दी से मैं, मैं इसका रेशियो लेता हूं। देखो ए बी सी डी में जो टोटल स्टूडेंट्स का जो रेशियो आएगा, अगर हम ए बी सी डी में टोटल स्टूडेंट्स के रेशियो की बात करें तो 53.33 मतलब 53 1 by 3, it is nothing but 53 1 by 3। तो 53 into 3 is 159 plus 1 is 160 by 3, B is 80 and C is what 106.66 मतलब 2 by 3. So it is 318 plus 2, 320 by 3, and what is D? D is 120. So we can quickly cancel this by 40. 40 से कैंसिल कर देते हैं 4 बार, 40 से 2 बार, 40 से 8 बार और 40 से 3 बार। 3 का सब में मल्टीप्लाई हम कर देते हैं तो ये 4 हो जाएगा, 3 इंटू 2 6 हो जाएगा, ये 8 हो जाएगा और ये 9 हो जाएगा। तो अल्टीमेटली इन चारों में जो टोटल स्टूडेंट है उनका रेशियो आ गया four is to six is to eight is to nine, है ना, four is to six is to eight is to nine. अच्छा, अगर मैं बॉयज और गर्ल्स के डिफरेंस की बात करूं तो आप ये देखो कि हर एक कॉलेज में जो बॉयज हैं वो ज्यादा है गर्ल्स से, क्योंकि 50% से ज्यादा होने का मतलब है कि बॉयज मेजोरिटी में है, राइट। तो सारी वैल्यूज 50% से ज्यादा है या एक वैल्यूज के बराबर भी है, है ना। तो अगर यहाँ पर बॉयज 60 हैं तो गर्ल्स कितनी हो जाएंगी 40। सो डिफरेंस कितना आएगा 60 माइनस 40 यानी कि 20%, बिकॉज हमें डिफरेंसेस का एवरेज चाहिए ना।
गर्ल्स और बॉयज के जो डिफरेंस है उनका एवरेज चाहिए। तो हम डिफरेंस की बात कर रहे हैं direct in terms of percentage. यहाँ डिफरेंस कितना होगा? अगर मैं यहाँ पर डिफरेंस की बात करूं तो 70 माइनस 30, 40%। अच्छा, यहाँ कितना होगा? 55 एंड गर्ल्स होंगी 45, 55 45 का डिफरेंस हो गया 10%। अच्छा, यहाँ कितना होगा? बॉयज भी 50, गर्ल्स भी 50, सो डिफरेंस इज व्हाट? 0। सो अगर हम यहाँ वेटेड एवरेज अप्लाई करें तो हमें इन सब का जो डिफरेंसेस हैं, जो डिफरेंसेस दिए गए हैं इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज, उनका एवरेज हमको मिल जाएगा by using weighted average, right. तो वेटेड एवरेज लगा लेते हैं, हो गया 80, बीस इंटू चार अस्सी plus N one A one plus N two A two plus N three A three. ये कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। This is what two forty, दो सौ चालीस प्लस ये हो गया दस इंटू आठ अस्सी प्लस ये तो जीरो हो गया, डिवाइडेड बाई इन सबका सम छः और चार दस और आठ अठारह, अठारह प्लस नौ सत्ताईस, इतना परसेंट। तो ये कुल मिलाकर अस्सी अस्सी एक सौ साठ, एक सौ साठ प्लस दो सौ चालीस चार सौ, four hundred by twenty seven percent. किस में से? टोटल में से। अच्छा, परसेंटेज से तो दो जीरो कैंसिल हो जाएंगी, so it is ultimately four by twenty seven of total, four by twenty seven of total. Now what is total? Total is 5400। तो इससे 200 टाइम्स कैंसिल हो गया, 200 into four, answer is what? 800। Yes, तो ये आंसर केवल इतनी सी कैलकुलेशन के साथ आ सकता है। आपको अलग-अलग ना तो ये एंगल की वैल्यूज निकालने की जरूरत, ना अलग-अलग बॉयज एंड गर्ल्स निकालने की जरूरत। आप कॉन्सेप्ट से इस क्वेश्चन को बहुत ही जल्दी सॉल्व कर सकते हैं। यस, तो होपफुली ये टेक्निक आपको समझ आई होगी, और ये टेक्निक कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। और कोई भी बच्चा अगर मैथ्स पढ़ना चाहता है आने वाले बैंकिंग एग्जाम्स के लिए, तो आप उसको ये बैच रेफर कर सकते हैं। आप खुद भी पढ़ना चाहते हैं तो आप कंप्लीट ब्रह्मास्त्र पैकेज में एनरोल कर सकते हैं, जिसमें आपको चार चार अलग-अलग बैचेस मिल जाते हैं, है ना, प्लस इसमें टेस्ट सीरीज का सब्सक्रिप्शन भी मिल जाता है, राइट। तो इसके लिए आप विजिट कर सकते हैं sumitsiracademy dot com website या sumit Sir academy ऐप, ठीक है। तो होपफुली वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.